नमस्कार इस समय हम अरियासी के खेल मैदान में मजूद हैं और बैठ कर इसलिए रिपोर्टिंग कर रहा हूं क्यूंकि ये जो गास यहां पर उगी हुई है इसकी जो लंबाई है वो आपको पता लग सके ये आप देख सकते हैं जो मैदान से कितनी ऊपर ये गास उगी हुई है और टाइटल में हमने एक फीट के करीब जो गास है उसका जिक्र किया है और उससे भी ज़्यादा यहां पर देख सकते है ये गास जो है इसकी उन्चाई है ऐसे में यहां पर जो खिलाडी है कैसे खेल ये इस समय हम आपको बता दें उस तरफ की भी तस्वीरे आपको दिखाने की कोशिश करेंगे वहां पर ज़्यादा तर जो हिस्सा है वो ठीक है वहां पर इतनी उन्चाई गास की नहीं है लेकिन जिस हिस्से में इस समय मैदान के में मजूद हूँ यहां पर जाहिर तोर प आप तस्वीरों पर भी में भी देख रहे हैं कि एक फीट से भी जादा उन्चाई यहां पर गास की है जब रिपोर्टिंग से पहले इस लाइव से पहले हम यहां पर टहल रहे थे तो यहां पर चलना भी दुश्वार हो रहा था तो ऐसे में अंदाजा लगाया जा सकता है कि खिलाडी यहां पर कैसे खेल पाएंगे जब क्रिकट का अगर मैच होगा गेंद इस तरफ आएगी तो वो इस गास में ही रुक जाएगी और इसके इलावा भी अगर कुछ और खिलाडी खेल रहे हैं तो इस तरफ वो खिलाडी नहीं खेल पाएंगे बहुत से खिलाडी इस बारे में पहले हमें जानकारी दे चुके हैं आज हम यहां पर पहुंचे हैं और इससे पहले भी हमने देखा था कि एक स्टोरी हमने उस तरफ से की थी जो कि कवड़ी का कोट है और वहां पर भी मुकेश शर्मा जी की याद में दीवाली के दिन दिये जलाए गे थे और उस दुरान आपको बता दे कि कोट को साफ करना पड़ा था क्योंकि काफी उंची गास उगी हुई थी और साफ किया गया था और इस पूरे ही एरिया में बैदान के इस पूरे एरिया में जो है गास काफी उंची उगी हुई है काफी बड़ी बड़ी गास यहां पर उगी ह तो ऐसे में खिलाडी कैसे खेलेंगे और समस्याई क्या क्या पैदा होती है वो आपको बता दें जब बारिशों के दिनों में यहां बारिश होती है तो यहां पर कीचड़ होता है और यहां से गुजरना भी दुश्वार हो जाता है मुश्किल हो जाता है काफी परिशानिये पेश आती है और इसके इलावा पहले ये भी जानकारियें कुछ खिलाडियों ने दी कि सांप भी इस मैदान में देखेंगे हैं यहां पर अगर कोई क्रिकट मैच के दुरान कोई खिलाडी फिल्डिंग कर रहा होगा बैसे तो गेंद यहां पर अपने आप ही रुक जाती है तो उस दुरान अगर कोई सांप काट जाएगा तो कौन जिम्मेवार होगा क्योंकि यहां पर दिखेगा भी नहीं और हमें भी नहीं दिख रहा है और काफी खत्रे से बड़ा यह पूरा इस साइड का जो स्तान है मैदान का वो है और कीचड रहता है जब बारिश होती है यह एक बड़ी समस्या है इसके साथ ही वो सामने जो शोचाले आप देख रहे हैं और जो पाइपस है उसकी वो भी तूटी हुई है तो रख रखाब जो है उस शोचाले का नहीं किया जा रहा है रखा जा रहा है और ना ही मैदान में गास को काटा जा रहा है तो ऐसे में जो स्पोर्स कॉंसिल है या फिर स्पोर्स अधिकारी है जिनके भी अंतरगत जिनकी भी जम्यवारी इस मैदान को सही रखने की बनती है आखिर वो कहां पर है क्यों सुध नहीं ले रहे और जो जिला प्रशासन है डीसी रियासी है या फिर और जो जम्यवार लोग हैं वो क्यों सुध नहीं ले रहे अपनी accountability को क्यों नहीं समझ रहे अपनी responsibility को क्यों नहीं समझ रहे और क्यों इस मैदान को साप स्वच नहीं रखा जा रहा अब ये जो गास होगी है इसमें तो खिलाडियों का कोई दोश नहीं है अब इसमें तो ये नहीं कहा जा सकता कि लोगों का भी स्वच बारत में योगदान होना चाहिए अब ये गास अगर खिलाडी काटेंगे तो वो वक्त खेलने के लिए नहीं निकाल पाएंगे तो स्पोर्स कॉंसिल या स्पोर्स बिवाग को सुद लेनी चाहिए और बड़ी बातें जो की जाती है मिशन यूथ की बात की जाती है खेलो इंडिया की बात की जाती है तो ऐसी इतनी बड़ी बड़ी गास में उन्ची गास में एक फीट से भी जादा उन्ची गास में आखे खेलो इंडिया का सपना कैसे साकार हो पाएगा कैसे खिलाडी जो है वो खेल पाएंगे और जानकारी ये भी मिलती थी कि मैदान के जो साइड के इलाके हैं वहाँ पर बॉटल्स भी रहती हैं या फिर कहीं अंदर भी बॉटल्स भी रहती हैं तो ऐसे में इंजर्ड होन साप सुत्रा इस मैदान को रखा जाए तमाम खिलाडी जो है वो यहां पर आए और अच्छे से खेल सके और रियासी जिले से रियासी शहर से बड़े स्तर पर खिलाडी खेल सके और रियासी शहर का और यहां के लोगों का नाम रोशन कर सके तो साइनिंग आफ सायम के साथ मु